एवरीवन तो आज मैं बनाने वाली हूँ आंवले की अचार, जो मेरा ये आंवला वन के जी है और ठंडियों के मौसम में आंवले की अचार बहुत ज़्यादा ही बनती है।
आज हम बनाने वाले हैं आंवले की अचार। तो आंवला ये है मेरा एक के जी जो मैं इसे अच्छे से धो ली हूँ। और धोने के बाद अब मैं जा रही हूँ इसे
तो यहाँ पे मैं ली हूँ एक के जी आंवला और जो मैं इसे अच्छे से धो के और इसे उबालती हूँ।
उबालने। तो
इसे मैंने नहीं स्टीम किया है ना कुछ, और एक गिलास पानी से मैं इसे कुकर में रखती हूँ उबलने के लिए। तब तक जब तक एक या दो सीटी नहीं आ जाती है तब तक।
अब एक या दो सीटी लगने तक हम इसे इसे उबालेंगे।
और एक दो सीटी आने के बाद मैंने गैस को बंद कर दिए हैं और इसे ठंडा करने के लिए रख दिए। और उसके बाद मेरे ये आंवले दो सीटी में अलग, दो सीटी में हो गए हैं और मैंने इसे अलग अलग कर दिए हैं। वन के जी है तो आधा आधा कर दिए क्योंकि मुझे आंवले की दो तरीके की अचार बनानी है। और ये रेसिपी आज की टाइटल देख के तो आपने समझ ही लिया है कि माँ के हाथ की, जी हाँ मेरी Mummy बनाती थी, जो हमें बचपन से आज तक वो सारे टेस्ट पता रहता है कि अपनी माँ के हाथों की टेस्ट चाहे कैसा भी कोई भी बनाए, सबको अपनी माँ की हाथ की टेस्ट बहुत ही पसंद आती है। तो यहाँ पे मैंने जो आधा आंवला था उसे हल्का सा रोस्ट करूँगी ताकि जब जितना इसका मॉइस्चराइ है उतना हट जाएगा। और उसके बाद मुझे इसे ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, बस उतना ही कि ताकि हल्का हल्का इसका सूखापन सूख जाए तब तक। और ये वाली आंवले की अचार मेरे घर में ना सबसे ज़्यादा पसंद मेरी दादी को आती थी, क्योंकि मेरी दादी Mummy से बोलती थी कि ये वाली आंवले के अचार बना के ज़्यादा ही बना के रख देती थी। और इसके बाद मैं डाली हूँ यहाँ सेंधा नमक, जो आप चाहो तो सादा नमक डाल सकते हो, मगर मुझे मुझे क्या मेरी Mummy ऐसे ही बनाती थी, तो मैंने सोचा कि मैं ये रेसिपी आपके साथ शेयर करूँ। और इसके बाद मैंने डाली हूँ चीनी, जो ज़्यादा नहीं डाली कि आंवला जितना है वो उतना ही, बस आंवला जितना है उसका आधा डाली हूँ। और इसे तब तक मैं चलाती रहूँगी बिना ढके ही, जब तक ये अच्छे से मिक्स ना हो जाए और गल ना जाए। और इसके साथ साथ इसे ढकना भी नहीं है, इसे ऐसे ही चलाते जाएंगे और आपको चलाते चलाते हमारी ये वाली आंवले की अचार या आप मीठा वाला आंवले मुरब्बा भी बोल सकते हो, जो बहुत ही अच्छा लगता है और पूरे साल, एक साल तक आप स्टोर करके रख सकते हो बिना धूप दिखाए। और ये सबसे ज़्यादा सेहतमंद, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इस ठंड के मौसम में आप ये वाली अचार बना के स्टोर करके पूरे साल रख सकते हैं। टाइम नहीं लगता है, क्योंकि कोई कोई चीज़ हम देखते रहते हैं तो ये होता है कि बना लें और कितना चीज़ आसान नहीं लगती है तब भी हम देख के भी छोड़ देते हैं। तो ट्राई ज़रूर करिए और एक बार <coughs> बनाया करिए। आपको पसंद आ रही हो तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और इसके बाद सूखने के बाद मैं डाली हूँ इलायची पाउडर, घर का कुटा हुआ, और इसके साथ साथ जो सबसे लास्ट में मेरी Mummy डालती थी कि एक साल तक टिक जाए, और क्योंकि आंवला एक साल पे ही मिलता है, इसीलिए पूरे एक साल तक इसको अच्छे से बिना धूप में सिखाए, बिना धूप में सुखाए बना के रखना और स्टोर करना, पूरे एक साल तक वैसे कि वैसे ही रहती है। तो पूरा वीडियो देखते रहिए और मैं कैसे बना रही हूँ आप भी अगर समझ में आ रही हो तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और हर कोई चाहेगा कि हाँ मेरी ये रेसिपी आप सबको पसंद आ रही हो तो लाइक शेयर करिएगा, और पसंद ना आ रही हो तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पे सूख गई और मैं घर पे ही कूटी हुई इलायची डाली और इसे मैंने नहीं छीला है क्योंकि ऐसे ही करके छिलके वाली डालती थी मेरी Mummy. और इसके साथ जो पूरे साल टिकने वाली अचार को अच्छे से पूरा स्टोर करके रखने के लिए रख देती थी, तो इसके साथ डालती थी घी, ताकि इसमें कोई फंगस या अचार ख़राब नहीं होता था, इसीलिए। और इस, इसे डालने के बाद पूरे साल एकदम देसी च्यवनप्राश आपके घर पे ही तैयार हो जाती थी बिना किसी केमिकल प्रोडक्ट से। तो देखिए मेरी अचार तैयार हो गई है। वाली अचार बनाने के लिए मैंने यहाँ पे तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। गर्म करने के बाद ही मैंने इसमें अदरक और हरी मिर्च डाली है। तेल गर्म होते समय मैंने इसमें डाले हैं मेथी जो, और उसके बाद गैस बंद करने के बाद मैंने डाले हैं अदरक, क्योंकि हमें इन्हें दोनों को ज़्यादा गर्म नहीं करना है। और मसाले मैंने लिए हैं लहसुन, अदरक, जीरा, बस तीन चीज़ से मैंने इसे और सरसों और मसाले सारे कच्चे ही हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे आंवले के अचार में बिना पानी डाले मसाले को गरम कर लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे नमक डाली हूँ। नमक डालने के बाद जो मैं गरम की हुई तेल इसमें डाली हूँ और ये वाले अचार आप दो महीने तक रख के ज़्यादा टाइम तक न रख के दो महीने तक आप रख के खा सकते हो और ये तुरंत ये अचार खाने लायक हो जाता है। ना कि मसाले कच्चे हैं तो इसकी वजह से मैं कुछ टाइम के बाद खाऊँगी, जी नहीं, आप तुरंत खा सकते हो। और इसे खाने में या बनाने में बहुत ही, ये वाले अचार तो हम सब बच्चे, हमारे घर में सब सारे लोग बहुत पसंद करते हैं। और ये वाले रेसिपी आपको पसंद आई हो तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। मेरे Mummy की बनाई हुई अचार आप सबको कैसी लगी? और ऐसे ही बहुत सारे रेसिपियाँ हैं। और अब जो वीडियो आएँगे तो हफ़्ते में हफ़्ते में दो वीडियो आएँगे और उसके साथ दो दो रेसिपी एक ही साथ आएँगे। तो अचार मेरी बनके हो गई है रेडी और आप सब ज़रूर ट्राई करिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो पूरा वीडियो ज़रूर वॉच करिएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं कोई अगली डिश के साथ, तब तक के लिए ओके फ्रेंड्स, मिल बाय बाय।